वीडियो में आज के इस वाले वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, हालांकि करके दिखाऊंगा, फिल करके दिखाऊंगा कि HCPC का जो न्यू एप्लीकेशन, जो कोर्स इन्फॉर्मेशन फॉर्म आया है एक सितंबर से जो लागू हुआ है, उसको कैसे फिल करना है, कैसे आपको सबमिट करना है। मैंने पहले एक वीडियो बनाया था, बहुत लोगों का मैसेज आया कि बहुत लोग मेरे को परेशान कर दिए कि इस, इस टॉपिक में एक मैसेज इनको चाहिए पूरा फिल करा हुआ कैसे देखना चाहिए। तो मेरे पास एक अच्छा सैम्पल कॉपी पड़ा हुआ था, मेरा एक फ्रेंड ने फिल किया था, तो मैं आप लोगों को दिखा सकता हूँ और आप उसको देख के अपनी जो कोर्स की कोर्स इन्फॉर्मेशन फॉर्म है वो फिल करने में हेल्प ले सकते हो और फिल कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले तो आपको इसको डाउनलोड करना है। ठीक है, ये जुलाई में पब्लिश हुआ था ये। इसके बाद यहाँ पे आपको पता ही है एप्लीकेंट नेम, कॉलेज का नाम, ये सारा डिटेल्स डालना है, इंस्टीट्यूट का स्टैम्प लगाना है। जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ये भी आप लोगों ने पढ़ लिया होगा पुराने वाले वीडियो में। तो सिंपल डायरेक्ट हम चलते हैं टॉपिक पे। ठीक है, section two A list of courses completed in primary qualification. आपने प्राइमरी क्वालिफिकेशन में क्या क्या कोर्स कंप्लीट करा है। कोर्स इन द सेंस यहाँ पे ईयर वन, ईयर टू और ईयर थ्री में क्या क्या सब्जेक्ट्स आपने लिया है वही मेंशन करना है। यहाँ पे लिस्ट ऑफ कोर्सेज बोला है इन्होंने, आप ये मत डाल देना यहाँ पे रेडियोग्राफी। तो देखो इन-, इन्होंने कैसे डाला हुआ है। फर्स्ट इनका था कम्युनिकेशन फॉर प्रोफेशनल, सेकंड था basic anatomy, physiology, biochemistry, microbiology, radiation physics, fundamental of computer science, उसके बाद पेशेंट केयर, रिलेवेंट रेडियोग्राफी, ये सारा चीज़ें इनमें था। ऐसे ऐसे करके आपको डालना है। नंबर वन में डालना है इधर, फिर सब्जेक्ट का नाम डालना है, कौन सी ईयर में ये हुआ था ये डालना है। फिर learning undertaken at the delivery institute, मतलब आपकी जो इंस्टीट्यूट है उसी में अगर पढ़ाई हुआ है तो येस डालो। यहाँ पे नो भी लिख सकते हो, फिर आपको लिखना पड़ेगा कि कौन सी कॉलेज में या कौन सी, कभी कभार होता है ना एक्सटर्नल कोर्स करने के लिए भी कुछ लोग जाते हैं एक दो महीने के लिए, वो भी मेंशन कर सकते हो आप। ठीक है, ये हो गया आपके सब्जेक्ट्स के सारे डिटेल पंद्रह बीस यहाँ पे आप ऐड कर करके जा सकते हो और ऐड कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको आना है two B, section two B, learning outcome achieve by the applicants on completion of the all courses element on the of qualification. ठीक है, तो यहाँ पे आप नंबर वन में डालो जो आपका सब्जेक्ट है वो नंबर वन में आप डालो, नंबर टू में डालो। यहाँ पे देखो, अ, यहाँ पे जो बोला हुआ है इन्होंने एक टॉपिक में, अ, learning outcome, detail of overall outcome applicant achieve whole completion of the qualification. अब पूरा कंप्लीट करने के बाद आपको क्या लर्निंग आउटकम मिला है, this should be different from the learning outcome listed each course undertaken in the qualification. आपको ये एक हर एक कोर्स की जो लर्निंग आउटकम है वो नहीं डालना, ओवरऑल में क्या आउटकम मिला है आपको वो डालना है। जैसे इसका डिप्लोमा था इनका, तो डिप्लोमा में ये देखो ऐसे आप लिख सकते हो। आपको गूगल में भी अच्छा अच्छा टॉपिक्स मिल जाएंगे, आपके कॉलेज की जो प्रोफेसर है उनका भी हेल्प ले सकते हो आप। बस ऐसे दो लाइन लिख दो यहाँ पे कि, आम, ये कोर्स करने के बाद मुझे रेडियोग्राफी सीखने का मौका मिला, एनाटॉमी में अच्छा नॉलेज गेन हुआ, ये बला बला ऐसे करके लिख के फिर ओवरऑल में एक लिख दो। ठीक है, उसके बाद आप, आ, आ, जो, आ, क्या कहते हैं, नंबर पॉइंट आउट करके भी आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये ये टॉपिक्स में मैंने सीखा था। ऐसे आठ दस पॉइंट लगा दो, दस पॉइंट लगा दो, जैसे इन्होंने कितने बढ़िया से लिखा हुआ है देख सकते हो आप यहाँ पे। वीडियो को पॉज करके आप पढ़ लो एक बार, ऐसे कर करके आप आ, देख सकते हो। जैसे एक लाइन में पढ़ के सुनाता हूँ, anatomy physiology help me to gaining knowledge about human anatomy and physiology to accurate position patient and interpret image effectively. तो ये सच बात है, एनाटॉमी और फिजियोलॉजी हमें करेक्टली पता होना चाहिए पोजीशंस करने के लिए और पैथोलॉजी सीखने के लिए। तो ऐसे करके आठ दस पॉइंट में आप पूरा एक्सप्लेन करो कि क्या क्या हुआ था, ठीक है। उसके बाद सेक्शन टू सी में detail information about the each course completed complete in the qualification. जब यहाँ पे ईच कोर्स बोलता है तो ईच सब्जेक्ट्स की बात हो रही है, ठीक है। सबसे पहले कम्युनिकेशन फॉर प्रोफेशनल, यहाँ पे नंबर वन डालो, फिर कोर्स का नेम मतलब सब्जेक्ट का नेम, फिर assessment method, verbal, written and practical तीनों हुआ था, फिर लर्निंग आउटकम अचीव। सो यहाँ पे आप देख सकते हो पॉइंट वाइज करके पाँच पॉइंट पे छः पॉइंट पे आप एक्सप्लेन कर दो। इन्होंने दस पॉइंट दिया हुआ है, आप ऐसे दस पॉइंट लगा दो, दस पॉइंट लगा के आप एक्सप्लेन करो आपकी जो सब फर्स्ट सब्जेक्ट है उसमें आपने क्या क्या लर्निंग आउटकम लिखी है। जैसे इन्होंने इंग्लिश, इनकी प्रोफेशनल कम्युनिकेशन था तो सबसे इन्होंने देखा effective verbal communication professional should be able to express their ideas, thoughts and information clearly and concisely using spoken language. This includes using appropriate vocabulary, tone, pacing and convey the message effectively. ऐसे करके आप सबसे बेस्ट है, आप चैट जीपीटी का भी हेल्प ले सकते हो। ऐसे दस पॉइंट निकाल दो, पाँच पॉइंट में भी चलेगा, लेकिन आपकी जो सब्जेक्ट लर्निंग आउटकम है वो अचीव क्या हुआ था वो आपको बताना पड़ेगा, एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद आ, ये हो गया लर्निंग आउटकम। उसके बाद वाला जो टॉपिक है वो है कोर्स कंटेंट, मतलब कोर्स में क्या क्या इन्वॉल्व था। मतलब कोर्स कंटेंट मतलब जब एनाटॉमी लिखते हो फिर एनाटॉमी में आता, फिजियोलॉजी जब लिखते हो फिजियोलॉजी में ऐसा आता है कि नर्वस सिस्टम, फिर आता है रेस्पिरेटरी सिस्टम, फिर कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। पर ये नाम मत लिख देना सिर्फ कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में जाके फिर एक्सप्लेन करना, मैं दिखाऊंगा अभी। ये देखो यहाँ पे कम्युनिकेशन में भी इन्होंने पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है क्या क्या था। फिर आप आ जाओ दो नंबर में, एनाटॉमी और फिजियोलॉजी, ये सबका कॉमन होगा मेरे हिसाब से। तो तो सेक्शन टू लिखो, कोर्स का नाम लिख दिया, एनाटॉमी ये सारा लिख दिया आपने, लर्निंग आउटकम यहाँ पे आपने लिख दिया, understanding of anatomical uh, terms, it may be familiar with anatomical terminology and be able to describe the location and relationship of the body structure using the standard anatomical language. ऐसा करके आप दस पॉइंट निकालो, ख़त्म कहानी। उसके बाद कोर्स कंटेंट में आओ। देखो ह्यूमन बॉडी में skeletal system, anatomy of circulatory system, digestive system, anatomy of nervous system, उसमें क्या क्या करा है थोड़ा सा एक्सप्लेन करो, थोड़ा सा एक्सप्लेन करो, प्रॉपरली लिखो, यही चीज़ें हैं। लिख दिया, ख़त्म। बायोकेमिस्ट्री में जाओ, बायोकेमिस्ट्री का भी देखो ऐसे ही <clears throat> ऐसे ऐसे करके आप लिख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। देखो कोर्स कंटेंट में क्या क्या कोर्स कंटेंट था, distilled water, analytical balance, standard solution, unit of measurement, carbohydrate, ये सारा चीज़ें यहाँ पे है। उसके बाद माइक्रोबायोलॉजी में भी है, ऐसे ही है, सेम है एग्जैक्टली।
उसके बाद एक रेडियोग्राफी का दिखा देता हूँ आप लोगों को। ये रहा रेडिएशन फिजिक्स का, ठीक है। तो रेडिएशन फिजिक्स में आप वर्ब नाम लिख दिया आपने, वर्बल रिटन प्रैक्टिकल लिख दिया। फिर लर्निंग आउटकम अचीव में able to differentiate between different types of radiation including ionizing radiation such as X-rays, gamma rays and alpha beta particles, non-ionizing radiation such as radio waves and microwaves. तो यहाँ पे ये सारा चीज़ें आप लिखो, यूनिट्स, मेजरमेंट, क्या क्या सीख सकते हो आप, क्या क्या सीखा है आपने वो सब्जेक्ट पढ़ने के बाद। Overall, this knowledge mine essentially understanding the principle of behind the safe and handling of radiation in diverse application in different industries and medical practice. उसके बाद आप कोर्स का कंटेंट लिखो, सिलेबस डाल दो इसमें, उस सब्जेक्ट में क्या क्या सिलेबस था। उसके बाद एनाटॉमी फिजियोलॉजी का चैप्टर होता है ना, पार्ट पार्ट होते हैं, ये सारे यहाँ पे आप डालो। मेरे हिसाब से इतना ज़्यादा टफ नहीं होगा, ठीक है। कुछ तो प्रैक्टिकल्स भी होते थे, प्रैक्टिकल्स का भी आप लिख सकते हो, कुछ कंप्यूटर्स का भी है, कंप्यूटर का भी लिख सकते हो। Radiation physics and modern imaging, इसमें भी आप लिख सकते हो। जहाँ आपको दिक्कत हुए फिर आपको मेरे को मैसेज करना। और ऐसा आप लोगों को और इन्फॉर्मेशन रिलेटेड videos चाहिए तो मेरे चैनल पे जाकर चेकआउट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी को ये वाला पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे को टेक्स्ट करना, पर ये पीडीएफ मिल जाएगा आपको, लिंक्डइन पे मैं भेज दूंगा, आप लिंक्डइन पे मैसेज करना, इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ये जो टॉपिक है ना, एक बार आपको सिर्फ क्या करना है, ये जो चीज़ें हैं इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है, कृपया करके एक बार इसको पढ़ ले, पढ़ लो एक बार कृपया करके, ये जो सारा चीज़ें इन्होंने दिया हुआ है एक बार इसको पढ़ लो आप। कोर्स कंटेंट के बाद आपको practice based learning, learning hours जो इसमें अभी नहीं दिया हुआ है वो आपको सिर्फ अपने, अपने हिसाब से लगाना पड़ेगा। मतलब कितना घंटा आपने पढ़ाई करी है वो आपके हर सिलेबस के नीचे लिखे होती है, इस सब्जेक्ट में इतना घंटे की क्लास हुआ है। प्रैक्टिस बेस्ड लर्निंग आपको क्या ऐड करना है उसके एंड में, जैसे detailed of practice based learning undertaken part of specific course which should be learning you see practice based learning which is was relevant to the learning outcome for the specific course and overall qualification, and how this prepared the applicants to apply their knowledge and skills effectively in practice. You should be indicate the range, scope, sites and clinical placements undertaken in the detail about the procedure undertaken in the department attended during the practice based learning. तो ये आपको इस वाले टॉपिक में आपको क्या डालना है, इसमें सिर्फ ये डालना है कि आपने जो प्रैक्टिकल किया था उस प्रैक्टिकल में आपने क्या-क्या सीखा है और कैसे-कैसे सीखा है वो लिखना है, ठीक है। लर्निंग आवर्स कंप्लीटेड और ये वाला, ये जो कोर्स कंटेंट और प्रैक्टिस बेस्ड लर्निंग अंडरटेकन, तो ये वाला चीज़ एक बार आप पढ़ लेना, पढ़ने के बाद ही आपको पता लगेगा, अगर नहीं पढ़ोगे तो फिर नहीं पता लगेगा, ठीक है। बाकी आशा करता हूँ आप लोगों को ये वाला वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसे इन्फॉर्मेशन रिलेटेड videos वगैरह देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बने रहिए मेरे साथ। Thank you very much, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पे।